Hello friend, welcome to education tutorial channel. आज हम पेट्रोल डीजल के बढ़ते दामों पर चर्चा कर, चर्चा करेंगे। क्यों पेट्रोल के दाम इतने महंगे होते जा रहे हैं, क्या सरकार इस पर कोई फैसला नहीं ले रही है? चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हम देखते हैं क्या प्रतिक्रिया है। जैसा कि आप लोग इस स्लाइड पर देख रहे हैं कि पेट्रोल डीजल के दाम आखिर इतने महंगे क्यों हैं, क्यों है पेट्रोल इतना महंगा, ठीक है। आप देख रहे होंगे कि कई राज्यों में, ठीक है, पेट्रोल की दाम लगातार बढ़ रहे हैं, सौ के पार पेट्रोल चले गए हैं। इसका विरोध प्रदर्शन भी हर जगह हो रहा है, विरोधी पार्टियां प्रदर्शन भी कर रही हैं। लेकिन क्या सरकार का इसमें कोई दोष है? अगर दोष भी है तो क्या है, क्यों इतने महंगे होते जा रहे हैं लगातार? और इसमें गरीबों के लिए बहुत ही नुकसान हो रहा है, ठीक है। और देखिए यहाँ पर फिर बढ़ गए पेट्रोल डीजल के दाम। और चलिए देखते हैं कि क्या सरकार का नियम है इसमें। देखिए आज हम पूरा प्रोसेस जानेंगे कि तेल कहाँ से आता है और आता है तो उसका टैक्स कितना लगता है, वो आता है तो रिफाइनरी कैसे होता है और राज्य सरकार इस पर कितना टैक्स लगाती है, केंद्र सरकार कितना टैक्स लगाती है। तो आप यहाँ पर पहले स्लाइड पर देख रहे होंगे कि क्यों है पेट्रोल सौ के पार, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कच्चा तेल आर एस छत्तीस रुपये बासठ पैसे, ठीक है, ये प्रति लीटर पड़ता है कच्चे तेल का दाम छत्तीस रुपये बासठ पैसे। सरकार विदेशों से विदेशों से विदेशों से खरीदती है, मतलब सऊदी अरब ये सब जो कंट्री हैं जिन जहाँ पर तेल का उत्पादन होता है, ठीक है, वहाँ पर सरकार कच्चा तेल इनसे छत्तीस रुपये बासठ पैसे प्रति लीटर के हिसाब से कच्चा तेल खरीदती है। फिर जहाज़ का खर्च क्या होता है, अब भाई उतने दूर से सऊदी अरब से भारत में आएगा तो ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम भी चाहिए, उसके लिए जो जहाज़ आएंगी, पानी वाली जहाज़ जो रहेंगी उसमें कितना खर्च लगेगा, तो लगभग एक अनुमान निकाला जाए तो दशमलव चालीस पैसे, मतलब एक जीरो पॉइंट फोर्टी पैसे, ठीक है, प्रति लीटर जहाज़, मतलब जहाज़ का खर्च पड़ जाता है। ये थोड़ा कम दाम है क्योंकि इतना ज़्यादा पेट्रोल लाना पड़ता है, कच्चा तेल, तो थोड़ा चार्ज कम लगता है। चलिए तो सही है। और जो रिफाइनरी का खर्च है वो तीन रुपये चौरासी पैसे प्रति लीटर है। देखिए जो कच्चे तेल का दाम है वो इतना इतना नहीं लाया जाता था, लेकिन इस समय ये भी महंगा हो गया है, ये छत्तीस रुपये प्रति लीटर हो गया है। तो इसका भी थोड़ा रोल है। और रिफाइनरी का खर्च जो है वो कितना पड़ता है, अब कच्चा तेल आएगा तो यहाँ पर क्या करेंगे भारत में सब लोग उसको रिफाइनरी करेंगे, रिफाइनरी करेंगे तो रिफाइनरी का जो खर्च होगा वो तीन रुपये चौरासी पैसे प्रति लीटर आएगा। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पर केंद्र सरकार कितना इसमें टैक्स लगाती है, जो केंद्र सरकार का टैक्स वो बत्तीस रुपये अंठानवे पैसे प्रति लीटर है, ठीक है।
और यहाँ पर पहले देखिए, ये तो छत्तीस रुपये बासठ पैसे प्रति लीटर कच्चा तेल खरीद आता है और बत्तीस रुपये अंठानवे पैसे केंद्र सरकार का टैक्स लग, लग जाता है। मतलब जितना खरीद तेल आता नहीं है उससे ज़्यादा केंद्र सरकार टैक्स लगाती है। इस टैक्स का इकतालीस परसेंट केंद्र राज्य सरकार को देती है। मतलब जो केंद्र सरकार इसमें टैक्स लगाती है बत्तीस रुपये अंठानवे पैसे, वो भी जिस राज्य में जाएगा उसको इकतालीस परसेंट उसका केंद्र सरकार क्या करेगी, उसको टैक्स देगी। और राज्य द्वारा लगाया गया टैक्स देखिए यहाँ पर केंद्र सरकार तो अपने टैक्स जितना वो लगा रही है उसका इकतालीस परसेंट दे ही रही है, साथ में साथ राज्य सरकार जो है, राज्य जो है वो भी टैक्स अपना लगा रही है, ठीक है, और वो चौबीस से चौंतीस रुपये तक वो टैक्स लगा रही है। आगे देखिए क्या है कि पेट्रोल पंप डीलर का कमीशन। अब जो पेट्रोल पंप, भाई पेट्रोल पंप सरकारी है नहीं, पेट्रोल पंप प्राइवेट है, हम यहाँ जैसे लोग पेट्रोल पंप चलाते हैं, सरकारी पेट्रोल पंप नहीं है, प्राइवेट पेट्रोल पंप है, तो वो लोग भी अपना कमीशन लेते हैं, ठीक है, पेट्रोल हम लोग के जो हम लोग भरवाते हैं तो वो तीन रुपये सड़सठ पैसे प्रति लीटर वो पेट्रोल पंप का खर्च आता है, कमीशन आता है, ठीक है। अगर टोटल हम जोड़ें तो ये टोटल पेट्रोल के दाम लगभग एक सौ एक रुपये इक्यावन पैसे प्रति लीटर पड़ जाएँगे, मतलब ये सौ के पार चला गया, एक सौ एक रुपये इक्यावन पैसे। अगर ये राज्य सरकार अगर ये टैक्स थोड़ा कम ले, चौबीस सौ चौंतीस रुपये का जो राज्य सरकार ये अगर टैक्स कम हो जाए, ठीक है, देखिए यहाँ पर अगर ये टैक्स कम हो जाए और यहाँ पर अगर केंद्र सरकार का ये अगर टैक्स कम हो जाता है तो लोगों के लिए कुछ राहत की बात हो सकती है, ठीक है। इसके बाद देखिए अब एक, अब यहाँ पर देखिए एक सौ एक रुपये इक्यावन पैसे प्रति लीटर पड़ा पेट्रोल का दाम। और भारत में रोज़ाना तीन मिलियन, तीन मिलियन बैरल की खर्च अड़तालीस करोड़ लीटर होती है। मतलब भारत में कुल कितना तेल खर्च होता है एक दिन में? एक दिन में भारत में कुल अड़तालीस करोड़ लीटर तेल खर्च होता है। अड़तालीस करोड़ लीटर ये बहुत अधिक है क्योंकि भारत का पॉपुलेशन भी अधिक है, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम भी इसका बहुत बड़ा है, ठीक है, और इसीलिए अड़तालीस करोड़ लीटर एक दिन में पेट्रोल खर्च हो जाता है भारत में। और ये तीन मिलियन बैरल है, एक मिलियन बैरल में एक सौ उनसठ लीटर कच्चा तेल होता है। मतलब अगर पूछा जाए कि एक बैरल में कितना लीटर तेल होगा तो एक बैरल में लगभग 160 लीटर मान के चलते हैं हम, 160 लीटर तेल आता है एक बैरल में। तो तीन मिलियन बैरल, तीन मिलियन बैरल ये भारत में रोज़ाना खर्च होता है लगभग 48 करोड़ लीटर। अमाउंट भी बहुत ज़्यादा है। और देखिए जब इसको हम रिफाइनरी करते हैं एक सौ उनसठ लीटर कच्चा तेल को आफ्टर रिफाइनिंग हम देखते हैं कि ये पैंसठ लीटर हमको मिलता है, ठीक है। अगर एक बैरल, अगर हम एक बैरल तेल रिफाइनरी करेंगे यहाँ पर ये मतलब नहीं है कि एक बैरल में उनसठ पैंसठ लीटर होगा, ये एक, एक बैरल में एक सौ उनसठ लीटर तेल होता है, ठीक है। ये बताया गया कि कच्चा तेल को अगर हम रिफाइनरी करते हैं, जैसे यहाँ पर हम जो ये कच्चा तेल हम जो यहाँ पर मंगाए हैं छत्तीस रुपये बासठ पैसे प्रति लीटर, तो कच्चा तेल है, ठीक है। अब जब इसको हम एक लीटर लाएंगे यहाँ पर, तो एक लीटर जो एक लीटर में जब हम उसको प्योरीफाई करेंगे, रिफाइनिंग करेंगे, तो हमारा क्वांटिटी कुछ कम हो जाएगा। जैसे अगर एक बैरल हम रिफाइनरी करते हैं तो हमें केवल पैंसठ लीटर मिलता है। एक बैरल में 160 लीटर लगभग होता है, ठीक है, और हमें मिलता कितना है, पैंसठ लीटर शुद्ध तेल मिलता है। बाकी चौरानवे लीटर कच्चे तेल में, जैसे केरोसिन, प्लास्टिक आदि ये सब में चला जाता है, मतलब केरोसिन वेरोसिन निकल केरोसिन के रूप में मिल जाता है हमें चौरानवे लीटर कच्चा तेल, ठीक है। धन्यवाद।